आप इसे किसी भी खट्टी मीठी चटनी के साथ खाइए, बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं।
नमस्कार दोस्तों, रुचि के किचन में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपको बनाकर दिखाऊंगी प्याज, बेसन और टमाटर से बनने वाला बेहद स्वादिष्ट पराठा।
पराठे को बनाने के लिए हम 200 ग्राम गेहूं का आटा ले रहे हैं। आप गेहूं के आटे की जगह मैदा भी ले सकते हैं। आटे को हम बाउल में डाल रहे हैं। इसमें दो चम्मच हम सूजी डालेंगे। सूजी डालने से हमारे पराठे बहुत ही करारे बनकर तैयार होंगे। एक बड़ा चम्मच हम इसमें रिफाइंड डालेंगे। मोया लगाने से हमारे पराठे बहुत ही स्वादिष्ट बनकर तैयार होते हैं। और एक बड़ा चम्मच इसमें हम सफ़ेद तिल डाल रहे हैं और इसको हम अच्छे से मिला लेंगे। सभी चीज़ें अच्छे से मिल चुकी हैं। अब गुनगुने पानी से हम आटे को गूँथ लेंगे। पानी हमें थोड़ा-थोड़ा करके ही डालना है। आटे को थोड़ा हमें मुलायम गूँथना है। मुलायम गूँथने के लिए हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि हमने जो इसमें सूजी डाली वो अच्छे से फूल जाएगी और फूलने के बाद हमारा आटा सख्त बनकर तैयार होगा। आटा हमारा गूँथ चुका है। अब इसे हम 10 मिनट के लिए ढककर रख देंगे। तब तक चलिए हम अपने और भी मसालों की तैयारी कर ले रहे हैं। गैस पे हमने कढ़ाई चढ़ा दी है। कढ़ाई गर्म हो चुकी। अब इसमें एक बड़ा चम्मच हम तेल डालेंगे। लंबे स्लाइस में कटे हुए चार बड़े प्याज, बारीक कटी हुई हरी मिर्च। तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें एक बड़ा चम्मच हम सफ़ेद तिल डालेंगे। तिल अच्छे से चटकने लगे हैं। अब इसमें हम प्याज डाल देंगे। इसे हम चला लेंगे। प्याज हल्का सॉफ्ट हो चुका है। अब इसमें बारीक कटे हुए कड़ी पत्ते और हरी मिर्च डाल देंगे। इसे हम चला लेंगे। प्याज को हमें तेज़ आंच में नहीं पकाना, इसे हमें बिल्कुल मीडियम आंच में पकाना है। तेज़ आंच में पकाएंगे तो हमारा प्याज जल जाएगा। प्याज हल्का सॉफ्ट हो चुका। अब इसमें हम टमाटर डाल देंगे। इसे हम चला लेंगे। प्याज टमाटर अच्छे से मिल चुके हैं। अब इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। हींग, इसे हम चला लेंगे।
गैस की फ्लेम को थोड़ा हम तेज़ कर देंगे। अब इसमें दो बड़े चम्मच हम बेसन डालेंगे। इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। बेसन, प्याज, टमाटर सब अच्छे से मिल चुके हैं। अब इसमें एक बड़ा चम्मच हम धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, थोड़ी सी हल्दी, एक बड़ा चम्मच हमने मूंगफली को भून के कूट लिया है, इसे भी हम डाल देंगे। सभी मसालों को हम अच्छे से मिला लेंगे। अब गैस की फ्लेम को हम तेज़ कर देंगे और इसे तेज़ आंच में चार से पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। सभी मसाले हमारे अच्छे से पक चुके हैं। अब गैस को हम बंद कर देंगे और इसे प्लेट में निकाल कर ठंडा होने के लिए रख देंगे।
आटे को गुथे हुए दस मिनट हो चुके हैं। आटा भी काफ़ी सख्त हो चुका है। मसाला ठंडा हो चुका। अब इसमें हरी धनिया पत्ती डाल रहे हैं और इसे मिला लेंगे। अब इसकी हम मीडियम साइज़ की लोई लेंगे और इसे गोल गोल कर लेंगे। इसे हमें कटोरी की तरह बिल्कुल बनाना है। अब इसमें हम दो चम्मच मसाला भरेंगे। इसे एक बार इस तरीके से अच्छे से दबा देंगे और इसे हम अच्छे से गोल राउंड में कर लेंगे। उंगली की सहायता से इसे हम दबाते जाएंगे और इसे चारों तरफ से ऐसे फोल्ड कर देंगे। अब इसमें हम हल्का सूखा आटा लगा लेंगे। एक्स्ट्रा आटे को हम झाड़ देंगे और इसे हम बेल लेंगे। पराठा बेलकर तैयार है। तवा भी गर्म हो चुका है। अब इसमें हम पराठे को डालेंगे।
पराठे को हमें मीडियम आंच में ही पकाना है, इसे हमें तेज़ आंच में नहीं पकाना है। एक तरफ से अच्छे से पक चुका है, इसे हमने पलट दिया है। अब इसमें हम रिफाइंड लगा लेंगे। आप पराठे को रिफाइंड से बना सकते हैं या कड़वे तेल या फिर देसी घी से। ये तीनों तरीके से बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। हम इसे रिफाइंड लगा रहे हैं और रिफाइंड लगाकर ही पराठा बना रहे हैं। हमारा पराठा दोनों तरफ से अच्छे से पक चुका है। इसे हम निकाल के रख लेंगे। इसी तरीके से हम सभी पराठे बनाकर तैयार कर लेंगे। तवे पे हमने दूसरा पराठा डाल दिया है। ये एक तरफ से अच्छे से हो चुका, अब इसमें हम रिफाइंड लगा लेंगे। ये दोनों साइडों से अच्छे से पक चुका है, इसे अब हम निकाल लेंगे। इसी तरीके से अपने हम सभी पराठे तैयार कर लेंगे। बहुत ही स्वादिष्ट बेसन और प्याज के टमाटर बनकर तैयार हैं। आप इसे दही के साथ खा सकते हैं या आप इसे अचार या किसी भी खट्टी मीठी चटनी के साथ खाइए, ये बेहद स्वादिष्ट लगते हैं।
फ्रेंड्स, आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ आप हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं आपसे आने वाली अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।